दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे SBI account के अंदर हमें email id को लिंक करना है या फिर हमें email id को चेंज करना है तो हम email id link या चेंज कैसे कर सकते हैं, ये प्रोसेस इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं। तो दोस्तों, आपको अपने मोबाइल से email id को लिंक या चेंज करना है तो इस वीडियो को कंप्लीट देखना होगा। वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद आप बहुत ही आसानी से अपने मोबाइल से घर बैठे email id को लिंक या चेंज कर सकते हो। अब दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और दोस्तों बेल आइकन को भी ऑल पे सेलेक्ट कर लेना, जब भी मेरा न्यू वीडियो है आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलता रहे। अब यहाँ पे आपको सबसे पहले योनो एप्लीकेशन को अपडेट करना होगा। अपडेट नहीं किया हुआ तो अपडेट करने के लिए आपको अपने मोबाइल के अंदर प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है। प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद में यहाँ पे आपको सर्च करना है YONO SBI. YONO SBI search करने पर दोस्तों आपकी मोबाइल की स्क्रीन पे इस तरह से एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपका योनो एप्लीकेशन अपडेट नहीं किया हुआ तो अपडेट पे क्लिक करना आपको। अपडेट पे क्लिक करने के बाद में योनो एप्लीकेशन अपडेट हो जाएगा। अपडेट होने के बाद में ओपन का ऑप्शन आ जाएगा, तो यहाँ पे आपको ओपन पे क्लिक करना है। ओपन पे क्लिक करने के बाद में कुछ सेकंड ये योनो एप्लीकेशन ओपन होने में लगेगा। यहाँ पे योनो एप्लीकेशन का लोगो आ गया है। यहाँ पे हमें कुछ सेकंड के लिए वेट करना है। दोस्तों आप देख सकते हो इस तरह से योनो एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद में दोस्तों योनो एप्लीकेशन का जो एम पिन है यहाँ पे आपको एम पिन डालना है। जो सिक्स डिजिट का एम पिन होता है वह यहाँ पे आपको डालना है। इस तरह से यहाँ पे आपको एम पिन डालना है। एम पिन डालने के बाद में इस तरह से एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड में ऊपर की ओर कॉर्नर में एक यहाँ पे थ्री लाइन दिखाई दे रही होगी। यहाँ पे आपको थ्री लाइन पे क्लिक करना है। थ्री लाइन पे क्लिक करने के बाद में आपके सामने काफी सारे ऑप्शन मिलेंगे यहाँ पे आपको। अब दोस्तों यहाँ पे आपको सर्विस रिक्वेस्ट पे क्लिक करना है। आपको सर्विस रिक्वेस्ट पे क्लिक करने के बाद में फिर से एक मोबाइल की स्क्रीन पे न्यू पेज ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपको प्रोफाइल पे क्लिक करना है, जो यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है इस प्रोफाइल पे यहाँ पे आपको क्लिक करना है। प्रोफाइल पे क्लिक करने के अब दोस्तों इस तरह से आपकी मोबाइल की स्क्रीन पे एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपका अकाउंट के साथ पहले से email id link है तो यहाँ पे आपकी जो भी email id है यहाँ पे email id मिल जाएगी। या फिर आपका email id पहले से लिंक नहीं है तो यहाँ पे आपको लिंक का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आपको लिंक का ऑप्शन मिलेगा तो आपको लिंक पे क्लिक करके आपको email id को लिंक करना है तो आप लिंक कर सकते हो। या फिर आपको दोस्तों email id को चेंज करना है तो आपको इस यहाँ पे पेंसिल वाले बटन पे क्लिक करना है। पेंसिल वाले बटन पे क्लिक करने के बाद में आपकी मोबाइल की स्क्रीन पे इस तरह से एक पेज ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपको प्रोफाइल पासवर्ड डालना है, जो भी आपका प्रोफाइल पासवर्ड है यहाँ पे आपको डालना है। या फिर आपको प्रोफाइल पासवर्ड पता नहीं है तो मैं इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दूंगा। इस वीडियो को देखने के बाद आप बहुत ही आसानी से अपने अपने प्रोफाइल पासवर्ड प्राप्त कर सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पे आपका जो भी प्रोफाइल है पासवर्ड है यहाँ पे आपको डालना है। इस तरह से यहाँ पे प्रोफाइल पासवर्ड डालना है। प्रोफाइल पासवर्ड डालने के बाद में आपको सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद में आपकी मोबाइल की स्क्रीन पे फिर से एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपके आ गया कि अपडेट करना है तो आप अपडेट कर सकते हो, या फिर आपको न्यू email id add करना है तो आप ऐड कर सकते हो। अब दोस्तों मेरे को email id को चेंज करना है तो चेंज करने के लिए सबसे पहले आपको इंटर न्यू email id यहाँ पे डालनी है, बाद में री इंटर न्यू email id फिर से वही email id यहाँ पे आपको डालनी है। बाद में आपको नीचे की ओर नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा तो आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है।
तो इस तरह से यहाँ पे आपको ईमेल आईडी डालनी है। ईमेल आईडी डालने के बाद में आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब दोस्तों आपकी मोबाइल की स्क्रीन पे आ गया है ओटीपी वेरिफिकेशन। यहाँ पे आपके अकाउंट के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी आएगा, वह ओटीपी यहाँ पे आपको एंटर करना है। अब दोस्तों यहाँ पे आपके अकाउंट के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उसके पीछे के फोर डिजिट नंबर भी यहाँ पे शो करेगा। या फिर आपके अकाउंट के साथ लिंक मोबाइल नंबर पे ओटीपी प्राप्त नहीं हुआ है तो आप रिसेंड ओटीपी पे क्लिक करके फिर से ओटीपी प्राप्त कर सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पे जो भी ओटीपी प्राप्त हुआ है वह ओटीपी यहाँ पे आपको डालना है। ओटीपी डालने के बाद में सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद में आपकी मोबाइल की स्क्रीन पे इस तरह से एक न्यू एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको कुछ सेकंड के लिए वेट करना है। अब दोस्तों यहाँ पे आ गया your email ID has been successfully add update. तो इस तरह से आप बहुत ही आसानी से अपने अकाउंट के साथ न्यू ईमेल आईडी चेंज कर सकते हो या फिर आपको लिंक करना है तो आप लिंक कर सकते हो। ये सारी प्रोसेस होगी एक ईमेल आईडी को लिंक या चेंज करने की। और दो योनो में आपको रजिस्ट्रेशन करना है तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो का लिंक डाल दूंगा। उस वीडियो को देखने के बाद आप बहुत ही आसानी से योनो के अंदर लॉगिन हो सकते हो। और दोस्तों आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।